नमस्कार, मैं हूं अनिल सकपाल और आप देख रहे हैं City News Mumbai. आज की सबसे ताज़ा खबर मैं आपको बता रहा हूं, जो महाराष्ट्र के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। दिल्ली में जो किसान कृषि बिल को माफ़ करने के लिए आंदोलन कर रहे हैं, उन किसानों को अपना समर्थन देने के लिए संपूर्ण महाराष्ट्र से आज आप मेरे पीछे देख सकते हैं, मैं मुंबई के Aazad maidan में इस वक्त खड़ा हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे महाराष्ट्र से किसान यहाँ पर आए हुए हैं। ठंड बेहद है, लेकिन कंबल चादर ओढ़कर ये सभी किसान यहाँ पर आज मौजूद है। कल के दिन में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव जी ठाकरे और एनसीपी के प्रमुख शरद जी पवार ये कल आकर इनको समर्थन शायद देंगे, ऐसी बात भी सामने आ रही है। कल पूरे दिन भर इनकी सब चर्चा चलेगी, मीटिंग चलेगी और परसों 26 तारीख को इन किसानों का जो आंदोलन है राजभवन में अपना प्रदर्शन करेंगे, ऐसी खबर सामने आ रही है। तो इस मौके पर ये यहाँ पर जो कुछ किसान हैं उनसे हम बात करते हैं और इनकी मा-, प्रमुख मांगे क्या है इस पर थोड़ी चर्चा करते हैं। आ, आप कहाँ से आए?
हम नांदेड़ जिला, आंध्रा बाउंड्री हमारा नज़दीक है। बाईस तारीख से वहाँ हम निकले, दो तीन दिन हुए, नासिक को हमारा मुक्काम हुआ। सवेरे अभी शाम को यहाँ हम आए।
अच्छा, आज शाम को आज यहाँ पर आए। आज ये आपने कौन कौन सी मांगे लेकर आप यहाँ पर आए?
ये जे सरकार ने जो तीन कानून कायदे किए हैं वो तीनों कायदे वापस लो और हमी भाव का कायदा करके हमी भाव का कायदा बना लो।
आज जो निकल
कल हम सवेरे आठ बजे उठेंगे और विधान भवन, भवन को हमारा पूरा घेराव रहेगा। ये जो तीन बिल है, नांदेड़ में दो, दो महीने से जो आंदोलन चालू है उसका पाठिंबा है और ये तीनों बिल वापस लो और हमी भाव का कानून करो, ये हमारी मांग है।
अच्छा, आप मुझे एक, आप एक बात बताइए, आप ऐसे अकेले आए क्या कोई किसान संगठन की तरफ से आए हैं?
हम किसान संगठन पूर्ण महाराष्ट्र में के हमारे जो किसान है, किसान सभा बोल के, वो सभी लोग हम यहाँ आए हैं।
हम्म, हाँ, अच्छा, आप मुझे बताइए,
मेरी मांग है बी-, बिल वापसी होना। दिल्ली में जो लोग बैठे वाले हैं दो महीने से आंदोलन का, उसके समर्थ है हम ही मुंबई में Aazad maidan में आए वाले हैं। आप सभी लोग हमारा भी समर्थ है सर, ऑल इंडिया पूरे दस टीमों को ही समर्थ है। हम उसके बाद कानून जो वापसी जो कामगार के है वो भी वापस होना है, इसके लिए समर्थन देने वाले दिल्ली में पहुँचे वाले हैं।
आप, आप कहाँ से आए हो? किस जिले?
अब मैं नांदेड़ जिला का है, किन्नौर तालुका।
अच्छा, आप नांदेड़ और किनवट में, किनवट से आए।
हाँ हाँ।
तो आपने देखा कि किसान बिल को, अ, वापस लेने की मांग को लेकर ये सभी किसान नांदेड़ से, अ, इतनी दूर से यहाँ पर आए हैं और, अ, दूसरे भी हमारे साथ कुछ किसान हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। आप कहाँ से?
हम किनवट तालुके से आए।
आप भी? अच्छा, आप सभी एक ही, एक ही से।
हाँ हाँ, सभी एक ही।
अच्छा अच्छा, तो अभी, अ, कल के दिन को लेकर क्या क्या आपके मतलब, अ, प्रोग्राम है कल के?
हाँ। अभी कल घेराव करने का है।
हम्म,
अभी क्या बोलते हैं देखेंगे अभी कमेटी वाली, उसके बाद में निर्णय हो गया।
हम्म, हम्म। और अगर ये किसान आंदोलन का जो आप, अ, कर रहे हैं, किसान बिल माफ़ नहीं हो तो आगे का क्या सोचा है आप सभी किसान?
आगे अभी और, और बड़े करेंगे ऐसे कार्यक्रम।
और बड़ा आंदोलन करेंगे।
हाँ बड़े बड़ा आंदोलन करेंगे यार।
हमारे साथ में यहाँ पर कुछ और भी किसान हैं, उनसे भी बात करते हैं। आप कहाँ से आए?
नांदेड़ से आए नांदेड़ डिस्ट्रिक्ट माहूरगढ़
नांदेड़ से। माहौर माहौरगढ़।
माहूरगढ़ से।
अभी आपकी प्रमुख मांगे क्या है और आगे की आंदोलन की दिशा कैसी है आपकी?
देखिए, प्रमुख मांगे तो जो ये तीन कृषि का काले कानून आए हैं, ये मुख्य हमारी मांगनी है कि ये तीनों भी कानून किसान के खिलाफ हैं कि किसानों को एक किसानों को एक बेकारी के हालात में डालने वाली ये तीनों भी कानून हैं। तो इस कानून के खिलाफ पचपन दिन से जो दिल्ली में हमारा हरियाणा राजस्थान, बिहार, यूपी इसका पंजाब का जो किसान वहाँ पे गए पचपन दिन से लड़ रहे हैं और उस लड़ाई में पाँचों भी बॉर्डर पे जो लड़ाई चालू है हमारे किसानों की, वो लड़ाई में हमारे करीबन आज के डेट में 120 जो हमारे किसान शहीद हुए हैं। जो आ, हमारे किसान हैं ना, वो आज करीबन 120 किसान हमारे वहाँ पे शहीद हुए हैं। तो उस हालात में जो जिसको हमने चुन के दिया है, जिन्होंने ये कानून बनाया है, जिसको हम मुखिया समझते हैं, जो प्राइम मिनिस्टर है हमारे मोदी जी, ये उस कानून को आ, किसी ही किसान के संगठन को या किसी किसान को ऐसा इंडिविजुअल नहीं करते हुए, उनसे राय नहीं लेते हुए, कोई भी ऐसा संगठन, एक पाँच सौ साढ़े पाँच सौ संगठन, किसान संगठन एक जगह आके वहाँ पे लड़ रहे हैं। तो ये कोई किसानों को विश्वास में नहीं लेते हुए ये कानून बनाया है। संसद में आ, जो विपक्ष थे उनके उनकी राय नहीं लेते हुए भी ये कानून बनाने वाला है कि जो ला, लाल बावटे के जो खासदार थे आ, इसके अपने केरल के राकेश, उनको इस बिल पर उन्होंने जो माननी की है और इस बिल को एक पर्याय दिया था, ये बिल तीनों भी वापस लेना चाहिए और वापस लेके ये तीनों ही बिल पे एक पर्याय व्यवस्था बिल बोल के उन्हें रखे थे। तो उन हाँ रखा था, एक बिल बना के दिया था ऑलरेडी।
प्रस्ताव रखा था।
तो उन जो जो भी उठाव करे और वो बिल के खिलाफ वहाँ पे आवाज़ उठाए, उन सात खासदारों को हमारे सस्पेंड कर दिया गया। तो इस वजह से हमारा कहना है भाई कि मोदी सरकार जिस लिए चुन के आए, जो वादे किए, हर साल में दो करोड़ रोजगार दे तो बोले थे नौजवानों को। मैं डीवाईएफआई का कार्यकर्ता हूँ, नांदेड़ जिला डिस्ट्रिक्ट जॉइंट सेक्रेटरी हूँ। जो नौजवान हैं उनको दो करोड़ रोजगार दे तो बोला था। हर किसानों के, हर मजदूरों के, हर नौजवानों के अकाउंट पे विदेश से काला धन निकालूंगा और पंद्रह लाख रुपए डालूंगा, ये वादा किया था। हर स्टैंड अप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया के बाद ये इंडिया वो इंडिया, ऐसा कर कर के पूरे देश को ठग दिया उन्हें। और आज के दिन में इतने सारे किसान लाखों की तादाद में वहाँ पे बॉर्डर पे आज शहीद हो रही। हमारा कहना है भाई कि मन की बात करते करते कभी कभी जिसने चुना, चुन के दिया, जो जनताओं ने चुन के दिया, जो किसानों ने आपको वोट दिया, वो किसान की भी बात करो, कभी कभी नौजवानों की बात करो। आज शिक्षा की शिक्षा व्यवस्था क्या है उसकी बात करो। रेलवे के खासगीकरण कर दिए, एयरपोर्ट खासगीकरण कर दिए, हर चीज़ की रिलायंस से अपना बी एस एन एल से लेके उसके बाद तुम्हारा हर चीज़ का खासगीकरण होगा। कोई ऐसा सेक्टर नहीं है कि जो सरकार की मालमत्ता आज उस पर है, तो ये नहीं होना चाहिए। हमारा कहना है कि भाई जो किसान अनाज उगाता है, जो किसान दिन रात मेहनत करके, कभी सांप नहीं देखता, कभी बिंचू नहीं देखता, कभी कोई ऐसा दिन नहीं है उसको कि हर बात के लिए संघर्ष करना पड़ता है, वो किसान आज रास्ते पे उतर के आया है। और उसके लिए जो तीन काले कानून बनाए हैं आपने, वो रद्द करना चाहिए। एक तो कानून रद्द होगा, नहीं तो मोदी आपकी कुर्सी खाली होगी। दिल्ली में से नहीं ना कहीं से भी नहीं, किसान आंदोलन वापस नहीं लेंगे, ये किसानों की मांग है।
अच्छा, अभी जो जैसे कि खबर सामने आ रही है कि अभी छब्बीस तारीख को आपका राजभवन में आप घेराव करने वाले हैं।
यस, ये अगला हमारा जो भी हमारा नेतृत्व हमको जो भी सूचना देगा, जो भी नेतृत्व के अंदर जो भी निर्णय होगा उसके लिए फॉलो करने के लिए हम तैयार हैं और जो भी निर्णय होगा वो उचित निर्णय होगा, उसके लिए हम तैयार हैं।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो जिस तरह से आप देख रहे हैं कि कृषि बिल को जल्द वापस ले लिया जाए, ऐसी मांग इस वक्त किसान करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आज इतनी ठंड में यहाँ पर बैठे हुए और एक दिन बाद यानी कि परसों 26 जनवरी को राजभवन में इनका मोर्चा जाएगा और अपनी मांगे वहाँ पर प्रदर्शन के ज़रिए वो वहाँ पर रखेंगे। आने वाले दिनों में इस कृषि बिल का अब क्या होगा ये देखना अब उतना ही महत्वपूर्ण होगा। यासीन शेख के साथ मैं अनिल सकपाल, city News Mumbai.